नमस्कार, वेलकम टू माई चैनल, हमारी आज की रेस्पी है आलू मटन, आलू मटन बनाने के लिए इंग्रीडेंट्स आपके स्क्रिन पर हैं सबसे पहले हम एक कड़ाई में या जिस पर्तन में भी आप बनाना चाहें पतीले में, कूकर में सबसे पहले हम उसमें कूकिंग ओल डालेंगे, सर्सों का तेल डाला है मैंने या पर, तीन चार चम्मच, तीन बड़े प्याज लिए हैं, तेल गरम होने पर सबसे पहले हम उसमें प्याज डालेंगे, प्याज को हम ब्राउन कर लेंगे, उसके बाद हम इसमें मटन डालेंगे, मटन को हमने प्याज में भूनना अच्छे से, जिससे कि उसका कच्चा पन निकल जाए, सारा, थोड़ा नमक डाल के भूने इसको, इससे कि आपका मटन जल्दी से निकल जाए, तीन टमाटर लिए है, नमक डाला है, मटन में, नमक डालने से, पहले नमक आप डालेंगे, तो इसके अंदर भी चला जाएगा, अच्छे से पीस में, और ये जल्दी से पक भी जाएगा, अधरक लसन का पेस्ट लिया है, मैंने, तीन चार टेबल स्पून डालें आप इसमें, अधरक लसन के साथ में से, मटन को आप अच्छे से भून ले, खड़े मसाले अगर आपने डालने हैं, तो आप इसमें प्याज के साथ ही डाल दें, या प्याज से पहले डाल दें, प्याज डालने से पहले आप खड़े मसाले डालें, मैंने गरम मसाले के अंदर ही अपने खड़े मसाले पीछ लिये सारे तर्भ मसाला ड्ला मैंबम इसमें एक टेबल स्पून के करीडव गरम साला है कि साववा धनिया है एक टेबल श्पून हम अलधी आफ टीश्पून ये लाल मीर्स पौडर ये भी 1.2 तीजपून लिया है मैंने काश्मीरी लाल मीर्स पौडर, मसाले आप अपने अंदास के डाले हलदी मतल में मीट मसाळगा डाला है मैंने इसमे, हलदी 1.2 तीजपून डालनी है और मीट मसाला आपने इसमें एक टेबल स्पून के करीब डाल दें या एक टी स्पून डाल दें अप्रेस्वाद के अनुसार तमाटर कटे हुए तो खड़े मसाले मैंने गरम मसाले के अंदर पीछ लिए थे लाउंग, दालचीनी, लाइची वगरा अच्छा से बुन जाने पर इसमें आप आधी कटोरी के करीब या एक कटोरी के करीब दही डालें अगर ज्यादा खटा दही है तो आप आधे कटोरे डालें तो बहुत ज़्यादा कट्टा हो जाएगा कि कट्टा अगर आपका दही नहीं है तो आप एक कट्टूरे डाले अच्छे से भून लें जब आपका मतन आधा गल जाए आधा पक जाए आपका आसे तब आप इसमें आलू डाल दें आलू के टुकड़े बहुत चोटे ना करें सब्सक्राइब कर लें मीडियम साइज है तो आप दो टुकड़े कर लें आलू के साथ मटन को अच्छे से भून कर आप उसमें आवर्शक्ता के नुसार अपने पाने डालें कि इतना पानी आप उसमें रखना चाहते हैं कि यह हमारा मसाला अलगो गया तेल से आप इसमें टमाटा ग्रेटा करके डाल सकते हैं पानी डालकी से थोड़ें पकाएं इससे हमारे आलू पक जाएं पूरी तरह से और जो हमारा आधा कच्छा मटन था पूरी तरह से पक जाएं पानी के साथ में हमारा आलू मटन बिल्कुल बन कर इस वक तयार हो गया है चेक कर लें आलू को आप अपने पहले आप इसमें अर्भी डाल सकते हैं कुछ लोग अर्भी डालते हैं इसमें तो सेम प्रोसेजर यही है अर्भी डालते हैं कुछ अर्भी जल्दी पक जाती हैं कुछ फोज देर में पकती तो आप इसे साबसे बनाएं हमारा आलू मटन बिल्कुल बन कर त्यार है अगर आप खाते हैं तो रेसीप पसंद आने पर लाइक शेयर और सस्क्राइब जरूर करें और कमेंट भी करें थ तेंक यू